उमरिया जिले के पाली वन परिक्षेत्र में तेंदुए की ट्रेन की टक्कर से मौत हो गई। बताया जा रहा है कि गुरुवार सुबह करीब पाँच बजे एक नर तेंदुए की रेलवे ट्रैक के अप लाइन में टक्कर लगने से मौत हो गई, जहां तेंदुए की उम्र लगभग चार से पाँच साल बताई जा रही है। बता दें कि पाली वन परिक्षेत्र अंतर्गत ये कोई पहला मामला नहीं है जिससे वन प्राणियों की मौत हुई हो। पहले भी यहाँ कई वन प्राणियों की ट्रेन की टक्कर से मौत हो चुकी है। इस बात को लेकर DFO मोहित सूद ने कहा कि इन घटनाओं को रोकने के लिए हमने रेलवे को पत्रचार किया है और इस बार हम रेलवे के साथ मीटिंग तय कर समस्या से समाधान पाने पर चर्चा करेंगे। वहीं इससे पहले घटना की जानकारी लगते ही वन विभाग के वरिष्ठ अधिकारी DFO मोहित सूद, SDO आरएल शर्मा, रेंजर रवि पांडे समेत कई अधिकारी मौके पर पहुंचे और तेंदुए के शव का पीएम कराने के बाद उसका अंतिम संस्कार कर दिया गया है। VINDHYA KIRAN के लिए उमरिया से सुरेंद्र त्रिपाठी की रिपोर्ट।
जो आज मृत पाया गया है वो हमारे पाली परिक्षेत्र के पाँच कंपार्टमेंट के साथ लगे हुए राजस्व क्षेत्र में पाया गया है और ये रेलवे की दुर्घटना की वजह से रे, रेलवे की ट्रेन से की चपेट में आने की वजह से ऐसे साक्ष्य मिले हैं कि ये इसकी मृत्यु हो गई है।
कितने साल का?
ये चार साल का होगा लगभग।
सर इसके पूर्व भी कई वन्य जीव ट्रेन से कट के ख़त्म हो चुके हैं। इसके लिए क्या प्रयास किए जा रहे हैं ताकि?
इसके लिए इसके लिए हम बहुत ज़्यादा प्रयासरत हैं और चिंतित हैं। इसके लिए हम बार बार रेलवे रेलवे प्रशासन से निरंतर पत्राचार किया है और मीटिंग्स भी की हैं और इस बार हम उनको बड़ा सीरियसली बताने वाले हैं कि इस तरह की दुर्घटनाएँ रोकनी पड़ेंगी। इसके लिए जो भी आवश्यक कदम होंगे, जैसे कि ट्रेन की स्पीड कम करना या बार बार हूटर इसका प्रयोग करना या टर्निंग्स पे ट्रेन को धीरे ले जाना, वैसे सारे और क्योंकि अभी तीसरी लाइन भी बन रही है तो हम रेलवे को बिल्कुल अंडरपास और ओवरपास बनाने के लिए भी निर्देशित करेंगे कि जहाँ जहाँ पे वन्य प्राणियों की दुर्घटना संभावित होती है वहाँ पे अंडरपास ओवरपास बिल्कुल बनाए जाएंगे।